हेलो एवरीवन, आज मैं fryums को कैसे तलें उसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। Fryums एक तरह का स्नैक होता है जिसे हम त्योहारों या ऐसे ही बच्चों के लिए तलकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इन्हें हम तलना शुरू करते हैं। इनके लिए हमें क्या-क्या चाहिए आइए देखें। Fryums एक बाउल, मिर्च पाउडर थोड़ा सा, नमक थोड़ा सा और तलने के लिए तेल। अब सबसे पहले fryums तलने के लिए तेल गरम करें। अब तेल गरम हो गया है, चेक कर लें। इसे चेक करने के लिए तेल में एक फ्रायम डालें। फ्रायम सिककर ऊपर उठकर आना चाहिए, मतलब तेल गरम है। Fryums तलने के लिए हमें तेल अच्छा गरम चाहिए। अब गरम तेल में एक मुट्ठी fryums तलने के लिए डालें। Fryums को बहुत सावधानी से एक चम्मच से उन्हें थोड़ा सा हिलाएं और जब वे ठीक से फ्राई हो जाएं तो कलछी की मदद से उन्हें निकाल लें। अतिरिक्त तेल निकालने के लिए इन्हें चलनी पर निकाल लें और सारे fryums इसी तरह तलकर तैयार कर लें। अब हमारे fryums तलकर तैयार हैं। आप चाहें तो इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं। और इन्हें ज़्यादा मसालेदार बनाने के लिए आप इस पर नमक और लाल मिर्च पाउडर या चाट मसाला छिड़क दीजिए और इस तरह से टॉस करें ताकि सारा मसाला इनमें अच्छे से मिल जाए। ये देखिए कितने कुरकुरे fryums तलकर तैयार हुए हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you for watching. और पंजाबी मसाला पापड़, साबूदाना पापड़, फ्राइड मूंग दाल पापड़ रेसिपी मेरे चैनल में है, आप चेकआउट कर सकते हैं। इसकी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। Please subscribe to my channel and follow my Instagram and Facebook page.